Hello friends, welcome to Studybuzz. भाई MBA का एक और फ्लैगशिप college MDI Gurgaon का फॉर्म आउट हो चुका है। तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या क्या important dates है, कौन कौन से मेजर प्रोग्राम्स है MDI Gurgaon के, हर एक प्रोग्राम की इंडिविजुअल क्या placements रही है, उस कोर्स में क्या होता है, क्या cutoffs रहती हैं एंड आपको ये फॉर्म फिल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, सारी की सारी बात यहाँ पे करेंगे। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी जितनी भी MBA रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, अपडेट्स हैं, college के फॉर्म, पेपर पैटर्न या फिर क्वांट एलआरडीए वर्बल की रिवीजन सीरीज, उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। एंड इंस्टाग्राम पे हमारी कैट की रिवीजन सीरीज चल रही है, जहां पे आपको सारे के सारे नोट्स मिलते हैं टू रिवाइज एंड मिलती है वीडियोस, तो आप चैनल फॉलो कर सकते हो Studybuzz Education for all the updates. अब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले important dates क्या है। तो इनके जो है मेजर थ्री प्रोग्राम्स हैं जिसमें आप apply कर सकते हो। एक है पीजीडीएम, जो इनका टू इयर्स का जनरल MBA प्रोग्राम बोला जाता है, एक फ्लैगशिप कोर्स है इनका। Then इनका PGDM HRM है, HRM मतलब ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट वालों के लिए। एंड इनका एक और कोर्स है PGDM IB, ठीक है, इंटरनेशनल बिजनेस। तो तीनों कोर्सेज की बात करते हैं तो पीजीडीएम और PGDM HRM जो है उसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आपका 50% होना चाहिए, कितना टेंथ एंड ट्वेल्थ में, एंड 50% होना चाहिए आपका ग्रेजुएशन में, करेक्ट। एंड अगर आप फाइनल ईयर में हो तो भी आप apply यहाँ पे कर सकते हो। अब अगर हम बात करें PGDM IB that is international business, इसका क्या क्राइटेरिया है, 50% मार्क्स टेंथ और ट्वेल्थ में, बैचलर डिग्री जो आपकी होनी चाहिए वो फोर इयर्स की ड्यूरेशन की होनी चाहिए, फोर इयर्स की ड्यूरेशन की आपकी मिनिमम बैचलर डिग्री होनी चाहिए। मतलब आपका या तो बीटेक होना चाहिए या फिर कोई ऐसी डिग्री जिसमें मिनिमम आपके फोर इयर्स हो, जिसमें आपका 50% होना चाहिए। इसके साथ ही आपका वन ईयर का वर्क एक्स होना चाहिए थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 का, which means work experience after completion of minimum four years bachelor degree. तो आपको पहले फोर ईयर का ग्रेजुएशन करना है, फोर ईयर के ग्रेजुएशन के बाद आपका वन ईयर का वर्क एक्स होना चाहिए, उसके बाद ही आप इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हो पीजीडीएम इन इंटरनेशनल बिजनेस। अब जो एडमिशन होगा वो किसके थ्रू होगा, वो होगा कैट एग्जाम के थ्रू, कैट के एग्जाम के थ्रू होगा। आपको इनका फॉर्म भरना है तो एमडीआई की वेबसाइट पर जाना है। जो डेट्स है इंपॉर्टेंट, 16 सितंबर 2020 से 27 नवंबर 2020 तक इसकी एप्लीकेशन विंडो है। तो आपको कैट एग्जाम से पहले ही इस college का फॉर्म भरना है। तो अगर आप मॉक्स में आप देख रहे हो भाई 90 से ऊपर आपका स्कोर आ रहा है कंसिस्टेंटली, तो आप इस college को एम कर सकते हो। अब मैं अगर आपको बोलूं कि एम करना क्यों चाहिए, इसके लिए आप इस college की प्लेसमेंट देखो जो लेटेस्ट placements आई है, ठीक है। इसमें 126 जो है।
कंपनीज ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें भाई 97 कंपनीज पीजीपीएम जो टू इयर्स वाला कोर्स है इनका, जो पीजीपी एचआरएम उसके लिए 36 कंपनीज एंड इंटरनेशनल वाले के लिए 46। इनकी जो मीडियन सैलरी रही 22 लैक्स, एवरेज सैलरी देखोगे अगेन 22 लैक्स, हाईएस्ट सैलरी रही है 40.5 लैक्स एंड जो बैच साइज है वो है 359 का। तो इतना बड़ा बैच साइज है, उसके बाद भी एवरेज सैलरी 22 लाख से ऊपर है, which means this is very very good placement, right. अगर आप इनको और डिटेल में स्टडी करना चाहते हो तो मीडियन सैलरी अगर आप देखोगे, अगर आप अपने college के टॉप 10 परसेंटाइल में हो, ठीक है, तो 31 का एवरेज, 33 का एवरेज और 31 का मीडियन। अगर आप टॉप 50% बच्चों की प्लेसमेंट देखोगे तो जो एवरेज सैलरी है वो 26 लाख की रही है एंड मीडियन सैलरी 25 लाख की रही है। तो 50% जो बच्चे हैं उनकी जो प्लेसमेंट है वो 25 से ऊपर की लगी है। एंड अगर आप बाकी पूरे बैच की एवरेज निकालोगे वो मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया है। इसके साथ अगर आप बात करना चाहते हो इंडिविजुअल कोर्स की, तो पीजीपीएम जो है और इंटरनेशनल बिजनेस वाला जो है, इसमें जो इनकी प्लेसमेंट रही है वो हाईएस्ट प्लेसमेंट ई कॉमर्स में रही है and more than 50% of the batch secured a salary of 22 lakhs. अगर आप एचआरएम वाले कोर्स की देखोगे तो एचआरएम वाले कोर्स में भी आपको पता चलता है more than 50% of the students have got a salary of 22 lakhs. तो इसका मतलब है कि इनके जो तीनों कोर्स हैं उन तीनों की अच्छी placements हैं, 20 लाख से ऊपर का प्लेसमेंट जनरली लग जाता है। तो this is a very good option जो आपको कंसिडर यहाँ पे करना चाहिए। अगर आप बैच प्रोफाइल देखना चाहते हो तो यहाँ पे आपको पता चलता है 36% जनता फ्रेशर है, उसके बाद जिनके पास 1 से 12 इयर्स का 12 मंथ्स का वर्क एक्स है वो 12% जनता है, उसके बाद 13 से 24 मंथ which means 2 years का जिनके पास वर्क एक्स है दैट इज 26%, 25 से 36 मंथ वाले 20%, 36 मंथ which means 3 years से प्लस वर्क एक्स वाले 6%। तो अगर आप 0 से 3 ईयर के वर्क एक्स वाले ब्रैकेट में फॉल होते हो तो काफी अच्छी आपके पास अपॉर्चुनिटी है, आपको यहाँ पे सिलेक्शन के काफी बेटर चांसेस मिल जाते हैं। इसके बाद अगर मैं इंडिविजुअल कोर्स की बात करूं तो इंडिविजुअल कोर्स की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो जो इनका PGPM post graduation programme in management है, जो पीजीडीएम के नाम से भी ज्यादातर लोग जानते हैं, इनका फ्लैगशिप कोर्स है, करेक्ट, जो इनका एकदम फ्लैगशिप कोर्स है, जो मेन इनका 2 ईयर का फुल फ्लेजेड कोर्स है। तो इस कोर्स में भाई जो मेजरली ऑब्जेक्टिव रहता है वो एक ओवरऑल होलिस्टिक आपका डेवलपमेंट रहता है, ताकि आप प्रोफेशनल मैनेजर्स बन सको। तो इसमें आप सारे के सारे सब्जेक्ट्स देखते हो, फाइनेंस भी देखते हो, मार्केटिंग भी देखते हो, एचआर भी देखते हो, इकोनॉमिक्स भी देखते हो, और हर चीज को आप समझते हो एंड ओवरऑल आप अपनी कॉम्पिटेंसी डेवलप करते हो to become a good manager. तो ये इनका फुल फ्लेजेड ओवरऑल कोर्स है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इनका कोर्स है PGP in HRM, human resource में जो लोग स्पेसिफिकली जाना चाहते हैं, जिनको लॉन्ग रन में अपना करियर या एचआर में बनाना है, उसके लिए काफी अच्छा एक ऑप्शन निकल के आता है। तो इस कोर्स में जो आपकी लर्निंग रहती है वो मेजरली पीपल प्रैक्टिसेस, हायरिंग से रिलेटेड, सिलेक्शन प्रोसेसेस से रिलेटेड, फिर उसके बाद क्या पूरे कंपनी के प्रोसेसेस होने चाहिए एचआर के, किस तरह से जितने भी कॉम्प्लेक्स पीपल्स प्रॉब्लम होती है उनको सॉल्व करना है, लोकल टैलेंट ग्लोबल टैलेंट कैसे डील करना है। तो ये जो पूरा का पूरा कोर्स है, ये पूरा का पूरा कोर्स एचआर ओरिएंटेड है। अगर आपका इंटरेस्ट ह्यूमन रिसोर्स में जाने का है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी ये बन सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो पीजीपी आईबी इंटरनेशनल बिजनेस की मैं बात कर रहा हूं, तो जो इंटरनेशनल बिजनेस है जिसमें मैंने आपको बताया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो हमने स्टार्टिंग में देखा था वही लोग apply कर सकते हैं। अगर आप इस कोर्स के बारे में देखना चाहते हो तो इनका ऑब्जेक्टिव है कि जो इंटरनेशनल बिजनेस हो रहे हैं, देखो ग्लोबलाइजेशन का टाइम है, तो ऐसे लीडर चाहिए जिनका एक ग्लोबल माइंडसेट हो, तो जो ग्लोबल लेवल पे economic situation, political situation, legal situation, वहां पे कल्चरल डिफरेंसेस क्या क्या है, डिफरेंट ज्योग्राफीज में कैसे काम होता है, डिफरेंट कल्चर में कैसे अपने आप को अडेप्ट करना है, तो ये सारी चीजें आप यहाँ पे सीखते हो। एंड आप एक तरह से ये समझ सकते हो कि भाई दुनिया में किसी भी कंपनी जो एक एमएनसी है वहां पे आपके एंट्री के चांसेस काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। ठीक है, तो भाई placements बहुत अच्छी है। अब ये क्वेश्चन निकल के आता है कि कट ऑफ क्या रहती है, तो अगर हम CAT cutoff की बात करें तो आप अगर 95 से ऊपर परसेंटाइल ले आओ तो आपको यहां से कॉल आ सकती है। जितनी ज्यादा परसेंटाइल होगी 96, 97 के आसपास, उतने ज्यादा कन्वर्जन के चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। तो कॉल लगभग आप मान सकते हो 95 से ऊपर आना स्टार्ट हो जाता है एंड जो कन्वर्जन होता है वो 97, 98 इसके आसपास रहता है, करेक्ट। इसके बाद अगर हम लोग बात करें कि apply करें कि नहीं करें, दैट इज अ क्वेश्चन. तो apply करने के लिए भाई मैं आपको सजेस्ट करूंगा, क्योंकि कैट एग्जाम से पहले इस फॉर्म की डेट फिनिश हो जाती है तो आपको पहले ही इसका फॉर्म तो भरना है। अब फॉर्म आप तब भर सकते हो जब आप ये चेक करते हो कि भाई जब नवंबर का टाइम होगा, अभी आप जरूरी नहीं है अभी फॉर्म भरो, जब आपका 27 नवंबर इज द लास्ट डेट, तो आप 20 नवंबर के आसपास अपने आप को एनालाइज कर सकते हो कि जो मैंने भाई लास्ट के 5-6 मॉक्स दिए हैं उन मॉक्स में मेरा एवरेज परसेंटाइल 90 से ऊपर आ रहा है, 88 90 के आसपास आ रहा है, तो आप इस college का फॉर्म भर सकते हो, क्योंकि कैट में हो सकता है आप थोड़ा और बेटर परफॉर्म करो एंड इस college को कन्वर्ट कर ले जाओ। तो भाई ये चीज मेरे एनालिसिस में रही है कि इस तरह से आप डिसाइड कर सकते हो फॉर्म भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि जितने भी MBA रिलेटेड अपडेट्स आते हैं वो सारे आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। So thank you so much, all the best and take care.